Hi everyone, next JS project के लास्ट पार्ट के अंदर हम लोगों ने User Signup वाली एपीआई को बनाया था और उसको इंटीग्रेट भी करा था यूआई के साथ में। और इस पार्ट के अंदर User Signup को मैनेज करने वाले हैं, उसकी Logout वाली फंक्शनैलिटी पे भी काम करेंगे। अब आप बोलोगे कि मैनेज यूजर का मतलब क्या होता है, पहले ये समझाओ। देखो, जैसे ही हम लोग साइन अप या फिर लॉगिन करते हैं ना, तो एपीआई के अंदर हमें यूजर का डेटा मिलता है, जैसे कि उसका नाम, उसकी सिटी, उसका एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर एक्सेट्रा, ये सब कुछ मिलेगा। सो उसको local storage के अंदर कैसे रखना है और यूजर को किस पेज पे और कैसे रीडायरेक्ट करवाना है, ये सब आप लोग कह सकते हो मैनेज साइन अप के अंदर हम लोग करने वाले हैं। देन वहां पे एक Logout का बटन भी रहेगा हेडर के ऊपर, जैसे ही वहां पे क्लिक करेंगे तो यूजर हमारा Logout भी हो जाएगा। ठीक है, ये हमारी Next JS project की प्लेलिस्ट है, 45 पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आने वाले हैं। ये एक कंप्लीट प्लेलिस्ट है फूड डिलीवरी वेब ऐप की, जिसके अंदर आपको Next JS की नई नई चीजें देखने को मिलेगी, जो इंटरव्यूज में, प्रोजेक्ट में, बहुत जगह पे आपको हेल्प करने वाली है ये पूरी प्लेलिस्ट। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप इसको एक्सेस कर सकते हो। अगर पॉइंट्स की बात करें, सबसे पहले जैसे ही हम लोग साइन अप पे क्लिक करेंगे, एपीआई से रिस्पॉन्स आएगा, तो हम लोग यूजर को ना होम पेज के ऊपर रीडायरेक्ट कर देंगे और यहाँ पे हमारे पास हेडर में चेंजेस आ जाएंगे, लॉगिन और साइन अप वाला बटन हिडन हो जाएगा, यहाँ पे यूजर का नाम आ जाएगा और Logout का ऑप्शन आ जाएगा। और देखो, एक चीज मैं आपको पहले बता देता हूँ, मैंने आपको बताया था एक दो पार्ट पहले कि अगर ऑर्डर नाउ पे यूजर क्लिक करता है और वो उसने लॉगिन या फिर साइन अप नहीं कर रखा, तो पहले लॉगिन साइन अप करेगा। जी हाँ करेगा। इस वाले फ्लो को कि कैसे इसको मैनेज करना है और यूजर वाले पेज, लॉगिन और साइन अप वाले पेज पे जाएगा यूजर और कैसे फिर वापस आएगा, ये सारी चीजें आगे वाले पार्ट में हैंडल करेंगे। अभी के लिए साइन अप वाले को अच्छे से हैंडल कर लेते हैं, अदरवाइज दो तीन चीजें मिक्स मैच हो जाएंगी, राइट। सो उसको अच्छे से रिडायरेक्ट करेंगे और जो डाटा मिलेगा उसको local storage के अंदर सेट करेंगे। जो हमारे पास पासवर्ड आएगा यूजर का, उसको हम लोग वहां से हटा देंगे, उसको हम लोग चेंज नहीं, उसको नहीं local storage में रखेंगे। आफ्टर that जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे Logout का बटन आ जाएगा, यूजर नेम आ जाएगा और Logout वाली फंक्शनैलिटी के ऊपर, के ऊपर भी काम करेंगे और पूरे फ्लो को टेस्ट करेंगे साइन अप वाले को। ठीक है, अब हम लोग कोड के ऊपर चलते हैं और सबसे पहले क्या करते हैं, हम लोग चलते हैं हमारे User Signup के ऊपर और जैसे ही यूजर यहाँ पे आता है, साइन अप डन के ऊपर आता है, तो हम इसको ना डाटा है उसको local storage के अंदर रखते हैं और उसको रिडायरेक्ट करवाते हैं। सबसे पहले काम हमारे पास क्या है कि जैसे ये लोग, लोग साइन अप वाली एपीआई हिट होती है ना, तो यहाँ पे पासवर्ड भी आता है। मैं एक बार के लिए एक यूजर को साइन अप करवा के दिखा देता हूँ आपको फिर से। मैं डमी ही यूजर लूंगा, टेस्ट वन ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, अदरवाइज इतने यूजर के मुझे नाम भी ध्यान नहीं आ रहे। टेस्ट टू आ रहे, ठीक है कोई बात नहीं। At the rate test dot com, यहाँ पे मैंने कुछ पासवर्ड डाला और इस, इस फील्ड को मैं चेंज करूँगा यार, मैं अभी थोड़ी देर बाद में ही कर दूंगा। एंड देन हम लोग यहाँ पे कुछ डमी फ़ोन नंबर डाल देंगे इस तरीके से, ठीक है। साइन अप पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो मैं आपको रिस्पॉन्स दिखाना चाहता हूँ। पहले यहाँ पे आएंगे, नेटवर्क टैब के अंदर क्लीन करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। तो देखो यहाँ पे ना जब हमारे पास डाटा आता है तो इसके अंदर यूज़र का पासवर्ड भी है, इसको हटाएंगे और इस पूरे के पूरे डाटा को हम लोग क्या करेंगे, local storage में रख लेंगे। और ये हमें कहाँ मिल रहा है, यूज़र वाली की के अंदर। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं कांस्टेंट ले लेता हूँ और इसका नाम मैं रख लेता हूँ लेट्स से रिजल्ट। और इसको हम लोग किससे निकालने वाले हैं, रिस्पॉन्स से। यहाँ से हम लोगों ने इसको निकाल लिया। देन हम लोग क्या चेक करेंगे, डिलीट करेंगे रिजल्ट के पासवर्ड को, रिजल्ट डॉट पासवर्ड, इसको डिलीट कर दिया। फिर हम लोग क्या करने वाले हैं, local storage dot set item, और इसके अंदर हम लोग यहाँ पे रखने वाले हैं यूज़र को, और यहाँ पे जिस डाटा को पहले स्ट्रिंगिफाई करेंगे रिजल्ट को, और फिर हम लोग इसको रिडायरेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब रिडायरेक्ट करने के लिए सबसे पहले मैं हुक बनाना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कांस्टेंट लेता हूँ। ये रिडायरेक्ट वाला काम हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। राउटर, और यहाँ पे लिखेंगे यूज राउटर, नेविगेशन वाला करना है आपको, ठीक है, नेविगेशन से इंपोर्ट करना है इसको, ये ध्यान रखना है आपको। देन जो यहाँ पे हमारे पास यूज़र रहेगा इसको डॉट पुश करके रिडायरेक्ट कर देंगे। अभी के लिए मैं इसको होम पेज पे रिडायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो एक बार इसको चेक कर लेते हैं। आ, मैं अभी अगेन, अच्छा यहाँ पे एक सही यूज़र का नाम ले लेते हैं, local storage के अंदर डाटा रहने वाला है। सो, मैं यहाँ पे मेमोरी वाली चीज़ ओपन करता हूँ। यहाँ पे अभी के लिए कोई भी हमारे पास यूज़र वाली की नहीं है local storage के अंदर। सो, मैं यहाँ पे रख लेता हूँ जैसे कि सैम नाम, Sam at the rate test dot com, password one two three four, सबका पासवर्ड मैं सेम ही रख रहा हूँ। सिटी लेट से यहाँ पे आ गई गुड़गांव, ये पूरी पूरी डिटेल्स आ चुकी हैं। और देन यहाँ पे क्या कर सकते हो, डमी नंबर डाल देता हूँ मैं, ठीक है। और जैसे मैं यहाँ पे साइन अप पे क्लिक करूँगा तो देखो पहली चीज़ यहाँ पे डेटा आ गया हमारे पास, आप देख सकते हो local storage के अंदर, और हम लोग रीडायरेक्ट हो चुके हैं होम पेज के ऊपर भी। अब जो मेन चीज़ थी, जो ये यूज़र वाला है ना, लॉगिन और साइन अप, ये चेंज नहीं हुए हैं, ठीक है। यहाँ से बिकॉज यूज़र अब लॉगिन कर चुका है तो ये चीज़ें हट जानी चाहिए, यूज़र का नाम दिखना चाहिए और Logout का बटन दिखना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अब आ जाओ आप लोग हेडर वाली फाइल के अंदर। सो कस्टमर हेडर है, इसके अंदर मैं एक और वेरिएबल लेता हूँ, यहाँ पे एक कांस्टेंट लूंगा, इसका नाम मैं यहाँ पे रखूंगा लेट्स से यूज़र storage, storage, और यहाँ पे कैसे निकालेंगे इसको, जेसन डॉट पार्स, और इसके अंदर local storage dot get item, और यहाँ पे क्या रखेंगे, यूज़र रखेंगे, बिकॉज हमें यूज़र का डेटा चाहिए, ठीक है जी। यहाँ पे हमें यूज़र का डेटा मिल जाएगा। अगर आप चाहो तो यहाँ पे लोगो लॉग भी करवा सकते हो यूज़र storage को, अभी मैं आपको करवा के भी दिखा दूंगा। यहाँ पे आते हैं, रिफ्रेश करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे यूज़र का डेटा आ चुका है यहाँ पे। ऑलराइट, और देन अब हम लोग क्या करने वाले हैं, एक हमें राउटर भी चाहिए, बट राउटर का काम थोड़ी देर में लेंगे। अभी के लिए जो ये डेटा है हमारे पास इसको एक स्टेट में स्टोर करवा लेता हूँ। सो मैं स्टेट यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ कॉन्स्ट और इसका नाम रखूँगा यहाँ पे यूज़र सेट यूज़र और यहाँ पे लिखेंगे यूज़ स्टेट और इसके अंदर हम लोग यहाँ पे डाल देंगे लोकल storage. अगर लोकल storage के अंदर डेटा है तो ये डलेगा, अदरवाइज तो ये डलेगा, अदरवाइज अनडिफाइंड रहेगा वो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब हम लोग यहाँ पे जाएंगे और सबसे पहले चेक करेंगे इन दोनों चीज़ों को, इन जो ये दोनों लिंक दिख रहे हैं ना आपको, इसको मैं थोड़ा ऐसे कर देता हूँ, इन सबको इन सबको मैं कंडीशन में लूँगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा अगर यूज़र के अंदर डाटा है, ठीक है, तो एक बना दो फ्रेगमेंटेशन, ठीक है, इस तरीके से फ्रेगमेंटेशन लगा देंगे। अगर नहीं है तो ये चीज़ें दिखा देंगे, ठीक है। अब मैं थोड़ा इनको फॉर्मेट करूंगा अभी के लिए, फॉर्मेट करा, अच्छा यहाँ पे भी फ्रेगमेंटेशन लगानी पड़ेगी ना, हम यहाँ पे फ्रेगमेंट करेंगे इस तरीके से, हो गया। अब इसको अगेन थोड़ा फॉर्मेट कर लो, लाइन के अंदर आ जाएंगी चीज़ें। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक तो डायरेक्टली इस तरीके से आ, मैं एल आई बना लूँगा और इसके अंदर सिंपली लिखूंगा मैं नाम लॉग आउट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा लॉग आउट नहीं लिखेंगे यहाँ पे, लॉग आउट का तो बटन बनेगा एक्चुअली। यहाँ पे मैं सिंपली क्या करूँगा, यूज़र का नाम रहेगा तो मैं यहाँ पे लिखूंगा यूज़र डॉट नेम और यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दूंगा ताकि अगर कभी यूज़र में डाटा ना हो तो ये एरर थ्रो ना करे। एंड देन हम लोग यहाँ पे हैश लगा देंगे, हैश लगा दिया। अब यहाँ पे मैं एक बटन बनाऊंगा, ठीक है, बटन को आप चाहो तो एल आई के अंदर ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, एल आई में ले लेंगे। इसकी स्टाइल मैंने पहले ही कर रखी है, मैं दिखा भी दूंगा आपको जहाँ पे भी इसकी स्टाइल होगी, बिकॉज हम लोगों ने सेम चीज़ रेस्टोरेंट के लिए भी करी थी, राइट। और यहाँ पे लगा दूंगा लॉगआउट का बटन। अब एक बार के लिए यहाँ पे आते हैं तो देखो ये प्रॉपरली लॉगआउट का जो बटन है ना, ये आपको इस तरीके से दिख रहा है। इसकी स्टाइल हम लोग पहले ही कर चुके हैं लेआउट के अंदर, ठीक है, ये हम लोगों ने पहले ही कर ली थी जब हम लोग रेस्टोरेंट लॉगआउट वगैरह के ऊपर काम कर रहे थे। तो यहाँ पे यूजर का नाम आप देख सकते हो, सैम आ गया, लॉगआउट वाला ऑप्शन भी आ गया। अब ये सब करने के बाद में ना एक चीज़ बचती है कि इस पे एक फंक्शन भी तो क्लिक कॉल करवाएंगे ना, ऑन क्लिक एक फंक्शन बनाता हूँ जिस फंक्शन का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ लॉगआउट, और इस लॉगआउट फंक्शन के ऊपर आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा सा काम रहेगा। यहाँ पे आके इस फंक्शन को बना दो कॉन्स्ट लॉगआउट, और इसके अंदर सिंपली सबसे पहले क्या करने वाले हैं, जो हमारे पास लोकल storage का डेटा है ना, local storage dot remove item कर सकते हैं यू, यूज़र को, बिकॉज उसको तो लोकल storage से हटा देंगे। आफ्टर दैट हम लोग इसको रिडायरेक्ट करवा देंगे, राउटर यूज़ करेंगे। राउटर में ऊपर से इंपोर्ट करना पड़ेगा, अभी तक करा नहीं है। इसको कर लेता हूँ यहाँ पे const router equal to use राउटर, ये कहाँ से निकाला है इसने यार, ये इसने ना गलत जगह से निकाल लिया। राउटर एक्चुअली दो होते हैं, यूज़ राउटर हमें निकालना है नेविगेशन से, एंड देन जो ये वाला राउटर है इसको यूज़ करेंगे हम लोग हमारे इस फंक्शन के अंदर, और यहाँ पे सिंपली डालेंगे हम लोग यूज़र, पहली बात तो ये डॉट पुश होता है, आफ्टर दैट इसको हम लोग होम के ऊपर लेके जाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं Logout वाला बटन भी है, एंड अगर मैं यहाँ पे आके Logout पे क्लिक करता हूँ तो अभी के लिए कुछ परफॉर्म हो नहीं रहा। लेट मी सी क्यों नहीं हो रहा। Logout वाला बटन, ये फंक्शन मैंने कहीं डिफाइन नहीं करा क्या, क्लिक क्यों नहीं हो रहा? Let me just refresh this once. Okay, अब मैं यहाँ पे आता हूँ। ओके, वो एक्चुअली हो गया था बट उसने रिडायरेक्ट नहीं करा था आई गेस, राइट, बिकॉज हम लोग ऑलरेडी होम पेज के ऊपर थे, इसी वजह से उसने रिडायरेक्ट नहीं करा था। इसको हम लोग रिडायरेक्ट कर देंगे यूजर ऑथ वाले के ऊपर, ठीक है। तो एक बार के लिए फिर से साइन अप करके देखना पड़ेगा किसी और यूजर के साथ में, राइट। सो अच्छा, यहाँ पे हम लोगों ने इसका लिंक भी नहीं डाल रखा यूजर ऑथ वाला, सो मैं यहाँ पे लिंक भी डाल देता हूँ, ये भी हमें काम करना ही है। सो जैसे ही हम लोग साइन अप पे क्लिक करते हैं तो ये जाएगा यूज़र ऑथ वाले पे। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यूज़र ऑथ वाले पे आए। अब मैं यहाँ पे कोई यूज़र बनाता हूँ, जैसे कि भास्कर डालूंगा, देन यहाँ पे Bhaskar at the rate test dot com and password one two three four, password confirm password भी डाल देता हूँ। सिटी तो मैं यहाँ पे क्लिक करके सारी डिटेल अपने आप फिल कर देता हूँ। और ये है लेट्स से सेक्टर, सेक्टर फोर फिफ्टी सिक्स, और यहाँ पे कुछ मैंने नंबर डाल दिया। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखो यहाँ पे Logout का ऑप्शन आ गया, सब कुछ ठीक काम कर रहा है। मैं अब भास्कर यहाँ पे इसका नाम भी दिख रहा है। मैं जैसे इस पे Logout पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आ चुके हैं और यहाँ पे वापस से हमारे पास ऑप्शन आ चुका है, right. That's all for this part. इसमें कुछ डाउट है, कुछ कंफ्यूजन है, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर आप पूछ सकते हो। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना ये बिल्कुल मत भूलना, बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोस में और ये आपके लिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है और मुझे इनसे बहुत मोटिवेशन मिलती है, मैं और वीडियोस बना पाता हूँ। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you so much guys.